Daily current news में अभी की खबर है, ज्ञानपीठ पुरस्कार दो हज़ार चौबीस घोषित। हाल ही में प्रसिद्ध उर्दू कवि एवं गीतकार गुलजार और संस्कृत विद्वान जगतगुरु रामभद्राचार्य को ज्ञानपीठ पुरस्कार के लिए नामित किया गया है। इसकी घोषणा भारत के सर्वोच्च साहित्यिक पुरस्कार की चयन समिति द्वारा की गई है। बता दें कि यह दूसरी बार है कि जब यह पुरस्कार संस्कृत भाषा के लिए और पांचवी बार उर्दू भाषा के लिए दिया जा रहा है। गुलजार के नाम से मशहूर संपूर्ण सिंह कालरा को हिंदी सिनेमा में उनके नाम के लिए जाना जाता है। उन्हें इस युग के बेहतरीन उर्दू कवियों में से एक माना जाता है। वहीं राम भद्राचार्य चित्रकूट में स्थित तुलसी पीठ के संस्थापक हैं और आध्यात्मिक प्रवचन में उनका योगदान अद्वितीय है। यह एक प्रसिद्ध आध्यात्मिक नेता, शिक्षक और चार महाकाव्यों सहित दो सौ चालीस से अधिक पुस्तकों और ग्रंथों के लेखक हैं। चलिए अब जानते हैं ज्ञानपीठ पुरस्कार के बारे में। यह भारत में सर्वोच्च साहित्यिक पुरस्कार है। भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में उल्लिखित अन्य भाषाओं के साथ अंग्रेजी में भी यह पुरस्कार प्रदान किया जाता है। इस पुरस्कार के अंतर्गत ग्यारह लाख रुपए की नगद राशि, एक प्रशस्ति पत्र और ज्ञान की देवी वाग्देवी सरस्वती की एक कांस्य प्रतिकृति प्रदान की जाती है। यह सांस्कृतिक संगठन भारतीय ज्ञानपीठ द्वारा प्रायोजित है। वर्ष दो हज़ार अठारह में लेखक अमिताभ घोष ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता बनने वाले पहले अंग्रेजी भाषा के लेखक बने। अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। ज्ञानपीठ पुरस्कार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह भारत में सर्वोच्च साहित्यिक पुरस्कार है। दो, इस पुरस्कार के अंतर्गत बारह लाख रुपए की नगद राशि, एक प्रशस्ति पत्र और ज्ञान की देवी वाग्देवी की एक कांस्य प्रतिकृति प्रदान की जाती है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही। शुक्रिया।